Hello, let's see the question. The question says the eccentricity of the ellipse 4x square plus 9y square is equal to 36 is option A, 1 divided by 2 times of square root 3, option B, 1 divided by square root 3, option C, square root 5 divided by 3, option D, square root 5 divided by 6 तो हमको पताने की जो हमारे पास क्या है है एसनिशेंटिशियां प्लस 9 y's के स्च धिल्ट फ ही हमारे क्या हों है हमारे पास 4 उप्स जैना मतने हमारे कोन्स ऑप्षिन गोरेक्ट है firstly I will tell you कि कौंट्सेप्ट और की कौंसेप्ट आपकी हेल्फ करेंगा स्कॉस्चन को स्वल करने में को सीटिटी ऑध डिवाइड बाइड बाइश स्केर प्लस वाइश के डिवाइड़ वाइड बाइब इस एकल टू जो कि पर संक्राइब को अ मारी दिहान को दिहन्त सब्सक्राइब मने लोगाता है नहीं होना-वनल वाइदा एक्वल होती है यह हुद् सब्सक्राइब करेंगे अपने को सॉल्व करेंगे हमारे पास इक्वेशन गीवन थी एलिपसी की फोर एक्स स्क्राइब प्लस नाइन वाई स्क्राइब इस इक पूस तो यह मारे पूल था 36 इस इंप्लाइब बोस्टाइब 36 से इवाइब करें तक इसको में जर्नल फोर में कनवर्ट कर चाहिए आज एक की 4X square divided by 36 plus 9Y square divided by 36 is equals to 1. इस इंप्लाइब करेंगे एक्स square divided by 9 plus y square divided by 4 is equals to 1. इस इंप्लाइब इस इंप्लाइब करते की इसंट्रिसिती मारे एक फूल आजिए आपके square root of 1 minus 9 जह हो मारा बढ़ा है पूर से अगर अपने की को सब्सक्राइब आजेगा 4 divided by 9. इसंप्लाइब इसंट्रिसिती E is equals to square root of 9 minus 4 divided by 9. ऋन दिस इप्लाइब आजेब इसंट्रिसिती मिनस E is equals to square root 5 divided by 3. जो हमारी eccentricity हो तो किसी भी ellips की यह हमारी कहती है positive होती है तो eccentricity हमारी equal लागी square root 5 divided by 3 के means हमारा option C correct है option C is correct I hope you understood it well all the best thank you